तो बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं Poem और हमारी Poem का नाम है When I set out for Lyonnesse। और लाइनस जो है बच्चों एक जगह का नाम बताया गया है और राइटर कौन है? राइटर है बच्चों थॉमस हार्डी। ठीक है, तो इस Poem में क्या बताया कि थॉमस हार्डी जो है वो एक जगह जाते हैं, कहाँ पे? उस जगह का नाम उन्होंने बताया है लाइनस। ठीक है, तो वहाँ वो एक चर्च बन रही होती तो उसका सुपरविज़न करने वो वहाँ पर गए हैं, तो उसी के बारे में उन्होंने बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं। As a young apprentice architect, British poet and novelist Thomas Hardy once visited a parish to supervise the restoration of a church. अब बच्चों जैसा कि हम पर मैंने आपको बताया था कि एक यंग है ना, एक नौजवान के रूप में, एक प्रशिक्षु के रूप में वो कहाँ गए? कौन? ब्रिटिश पोइट है ना, कवि और नॉवेलिस्ट कौन है, किसके बारे में बात कर रहे हैं? Thomas Hardy. उन्होंने कहाँ विजिट किया बच्चों? उन्होंने विजिट किया पेरिस में। ठीक है, एक जो चर्च थी उसका जीर्णोद्धार यानी उसका रिस्टोरेशन का जो काम चल रहा था उसको सुपरवाइज करने के लिए, उसका निरीक्षण करने के लिए वो वहाँ पर पहुँचे। Okay, on his return from the Paris, जब वो पेरिस से लौटे, people notice two things about him. लोगों ने उनमें दो चीज़ें नोटिस की। क्या नोटिस की बच्चों? A new glow in his eyes, उनकी आंखों में एक नई चमक थी। And a crumpled piece of paper sticking out of his coat pocket, और उन्होंने जो कोट पहना हुआ था तो उस कोट की पॉकेट के बाहर, ठीक है, एक मुड़ा तुड़ा पेपर का टुकड़ा जो था बच्चों वो चिपका हुआ पाया। किसने? लोगों ने दो चीज़ें नोटिस की। दो चीज़ें कौन-कौन सी नोटिस की बच्चों? एक तो उन्होंने नोटिस किया कि उनकी आंखों में एक नई चमक थी, और दूसरे उन लोगों ने नोटिस किया कि क्या था, उन्होंने जो कोट पहना हुआ था तो कोट की जो पॉकेट थी उसके क्या चिपका हुआ था, एक मुड़ा थोड़ा पेपर का टुकड़ा उस पर चिपका हुआ देखा था। That paper it is recorded in one of his biographies. ठीक है, तो उनके जो बायोग्राफीज है उनमें इसका भी विवरण मिलता है। Content the draft of a poem, और जो Poem है उसका ड्राफ्ट भी, उसका प्रारूप भी था इसमें। You are going to read that very poem inspired by a visit to a place which the poet calls Lyonnesse. तो आज बच्चों आप उसी Poem के बारे में पढ़ने वाले हैं जिसको लिखने की प्रेरणा उन्हें मिली थी जब उन्होंने एक जगह, क्या जगह बताई है, लाइनस में, जब उन्होंने लाइनस का दौरा किया। ठीक है, तो उसी के बारे में इस Poem में हम पढ़ने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। When I set out for Lyonnesse, यानी जब मैंने लाइनस के लिए प्रस्थान किया, ए हंड्रेड माइल्स अवे, यानी सौ मील दूरी पर। कौन बता रहे हैं? Thomas Hardy. The rime was on the spray and starlight lit my lonesomeness. अब बताया गया बच्चों कि राइम यानी जो पाला था, ठीक है, जो पाला था वो वृक्षों पर, उनकी पत्तियों पर जमा हुआ पाया गया, यानी उन पर चारों तरफ क्या जमा हुआ था, पाला जमा हुआ था वृक्षों पर, उनकी पत्तियों पर। And starlight lit my lonesomeness. लेकिन आगे Poem में, आगे जो पोइट है वो Poem में क्या बता रहे हैं बच्चों, आगे वो Poem में बता रहे हैं कि जो चांदनी है, ठीक है, जो चांदनी है, जो तारों की चांदनी है, उसने क्या किया, उनके पथ को प्रकाशित किया, यानी उनके अकेलेपन में उनका साथ दिया। ठीक है। When I set out for Lyonnesse a hundred miles away, तो राइटर क्या बता रहे हैं कि चारों तरफ वृक्षों पर, उनकी पत्तियों पर पाला जमा हुआ था, लेकिन जो तारों की रोशनी थी, जो चांदनी थी, उसने मुझे क्या दी, आगे बढ़ने के लिए प्रेरणा दी। ठीक है, कब, जब मैंने Lyonnesse के लिए प्रस्थान किया सौ मील दूरी पर। तो ये जो लाइन है बच्चों, ये जो पैराग्राफ है, इससे क्या मोरल है, राइटर हमें इससे ये मोरल दे रहे हैं, यानी ये शिक्षा मिलती है कि हम हमारे लाइफ में जब किसी लक्ष्य के बारे में सोचते हैं या हम चाहते हैं कि हमें जीवन में इसको प्राप्त करना है, तो हमें बहुत सारी क्या होती है, बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ता है। तो उन डिफ़िकल्टीज़ को बताया गया है यहाँ पर पाला, ठीक है, और उन डिफ़िकल्टीज़ पे किस तरीके से हमें विजय पाने, किस तरीके से उन डिफ़िकल्टीज़ को हटाना है और हमें हमारा एम्बिशन कंप्लीट करना है। तो ये जो स्टार लाइट है, ठीक है, ये जो स्टार लाइट है, यानी तारों की जो रोशनी है, तारों की जो चांदनी है, वो क्या करती है, हमारे जीवन में प्रेरणा का काम करती है। तो इस तरीके से लाइन का मीनिंग्स है। ओके, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलते हैं आगे। What would be chance at Lyonnesse while I should sojourn there. आगे बता रहे हैं कि संयोगवश वहां पर क्या घटित होगा जब मैं कहाँ रुकूंगा, जब मैं Lyonnesse में रुकूंगा। No prophet durst declare, nor did the wisest wizard guess, कि कोई भी, यानी कोई भी जो पैगंबर है इस बात को बताने का साहस नहीं कर पाया और ना ही सबसे बुद्धिमान जो विजार्ड था, ठीक है, सबसे बुद्धिमान जो जादूगर था, वो इस बात का अनुमान लगा पाया कि संयोग से वहां पर क्या घटित होगा। What would be chance at Lyonnesse while I should sojourn there, कि वहां पर मेरे रुकने से यानी संयोगवश वहां पर क्या घटित होगा। तो बच्चों ये जो पैराग्राफ है इससे मोरल मिलता है कि हमें लाइफ में हमेशा आगे से आगे बढ़ते जाना चाहिए, यानी हमें हमेशा क्या करना चाहिए, एफर्ट्स करते रहने चाहिए, जो हम कर्म करते हैं वो करते रहना चाहिए, हमें कभी भी फल के बारे में ज़्यादा विचार नहीं करना चाहिए। आगे चलते हैं। When I returned from Lyonnesse, जब मैं Lyonnesse से लौटा, with magic in my eyes, यानी मेरी आंखों में एक नई चमक के साथ मैं वहाँ से लौटा था। All marked with new sunrise by radiance rare and fathomless, यानी सब लोगों ने क्या देखा, सब लोगों ने मेरी आंखों में एक नई चमक देखी और वो क्या हो गए, इस चमक से अभिभूत हो गए और मेरी आंखों में जो चमक थी वो दुर्लभ थी और अमापनीय थी, फैदमलेस यानी जिसको मापा नहीं जा सकता था। When I return from Lyonnesse with magic in my eyes, यानी जब मैं लौटा कहाँ से, Lyonnesse से वापस लौटा, मेरी आंखों में एक नई चमक के साथ लौटा था। ओके, इस तरीके से जो भी परिवर्तन जो है बच्चों संसार का नियम होता है, ठीक है, लाइंस का मीनिंग है। तो हमारी जो Poem है राइटर कौन है उसके? थॉमस हार्डी। I hope बच्चों आपको Poem अच्छे से समझ में आ गई होगी। और हमारी Poem के राइटर कौन है? Thomas Hardy. उन्होंने इस Poem के माध्यम से हमें क्या मॉरल दिया, यानी ये हमें ये मॉरल देना चाहते हैं कि लाइफ में जब हम कोई एम्बिशन सोचते हैं, यानी हमारे ये गोल है, हमारे ये लक्ष्य है, तो उसको जब हम प्राप्त करना चाहते हैं तो लाइफ में हमें बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ को क्या करना होता है, फेस करना होता है। तो उन डिफ़िकल्टीज़ को हमें क्या करना होता है, अच्छे से फेस करना होता है और हमारा जो एम्बिशन है उसे हमें कंप्लीट करना ही होता है। I hope बच्चों समझ में आ गया होगा आपको। तो मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसी Poem के क्वेश्चन एंड आंसर्स के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you.